दोस्तों इन्फिनिक्स के द्वारा अभी लॉन्च किया गया था Infinix Smart 4 Plus। जी हाँ दोस्तों, ये स्मार्टफोन इंडिया में 21 जुलाई को लॉन्च किया गया था। मेरा स्मार्टफोन मुझे डिलीवर यहाँ पर हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और फोन का जो फर्स्ट लुक है वो आप लोगों को देने वाले हैं। उसके बाद में जो पूरा रिव्यू वीडियो वो आपको अलग से मिलने वाला है, लेकिन आज की इस वीडियो में आपको अनबॉक्सिंग मिलने वाली है। फोन का जो First Impression है वो आप लोगों को मिलने वाला है। ये बहुत ही बड़ी डिस्प्ले के साथ में आता है, यानी कि जितने प्राइस में इसे लॉन्च किया गया है काफ़ी कम प्राइस में इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया गया है। और दोस्तों ये स्मार्टफोन काफ़ी बड़ी बैटरी और बहुत ही बड़े डिस्प्ले के साथ में आता है, तो काफ़ी जो है यूनिक ये स्मार्टफोन बन जाता है अपने प्राइस सेगमेंट के अंदर। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का अनबॉक्सिंग वीडियो।
और कल दोस्तों इन्फिनिक्स अपने नए ट्रू वायरलेस ब्लूटूथ ईयरफोन्स भी लॉन्च करने जा रहा है, जो कि स्नोकर्स यहाँ पर होने वाले हैं। तो कल उनका अनबॉक्सिंग वीडियो भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। तो दोस्तों ये रहा बॉक्स यहाँ पर इन्फिनिक्स स्मार्ट S4 Plus का। काफ़ी बड़ा बॉक्स है यार, जो भी इन्फिनिक्स के जो अभी तक जो स्मार्टफोन जो है यहाँ पर आते थे उनसे बड़ा बॉक्स यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो बॉक्स आपको मिल रहा है वो जो है एक 6.8 इंच के स्मार्टफोन का देखने को मिल रहा है, यानी कि काफ़ी बड़ी डिस्प्ले आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इसलिए जो बॉक्स है वो भी यहाँ पर काफ़ी बड़ा रखा गया है। तो ये बॉक्स आप लोगों के सामने रहा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फिलहाल इन्फिनिक्स लिखा गया है स्मार्ट 4 प्लस। और ये जो वेरिएंट होने वाला है दोस्तों वो इंडिया में एक ही वेरिएंट फिलहाल इसका लॉन्च किया गया है, थ्री जी बी रैम वेरिएंट, जिसमें आपको थर्टी टू जी बी का स्टोरेज मिलेगा, सिक्स थाउजेंड एम एच की यहाँ पर आपको बैटरी मिलने वाली है और डिटेल साउंड का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। इस तरफ जो I am I number वगैरह जो है यहाँ पर दिए गए हैं और इस तरफ भी स्मार्ट 4 प्लस लिखा गया है। यहाँ पर देखिए फ़ोन के कुछ एक स्पेसिफिकेशंस आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे डिस्प्ले यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा देखने को मिलता है, सिनेमैटिक डिस्प्ले होने वाला है जो कि six point eight two inch का होगा। छः हज़ार एम एच की बैटरी यहाँ पर आपको देखने को मिलती है जो कि आपकी तीन दिनों तक चलने वाली है। अगर आप इसे यूज़ करेंगे तो भी आपको तीन दिनों तक का जो है बैटरी बैकअप देगी। फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट स्कैनर वाला फीचर मिलता है। एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिलेगा। डुअल रियर कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। मेन सेंसर आपका थर्टीन मेगापिक्सल होने वाला है और यहाँ पर जो एंड्रॉइड टेन है वो आपको देखने को मिलेगा जो कि एक्स वाई सिक्स पॉइंट टू पर काम करने वाला है। मेड फॉर इंडिया यहाँ पर लिखा गया है और यहाँ पर three G B plus thirty two G B यानी कि जो है ये थ्री जी बी रैम वेरियंट होने वाला है। चलिए यार अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और दिखाते हैं कि Infinix Smart 4 Plus जो है किस तरह से यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो फिलहाल मैं बॉक्स यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद हम यहाँ पर जो बॉक्स कंटेंट है वो आप लोगों को दिखाने वाले हैं। तो कुछ इस तरह से सबसे पहले आपको यहाँ पर स्मार्टफोन देखने को मिलेगा और वही जिस तरह से इन्फिनिक्स की जो पैकेजिंग होती है, सामने डिस्प्ले पर आपको जो यहाँ पर उनका पूरा स्पेसिफिकेशन सीट है वो देखने को मिल जाता है और बिग स्क्रीन बिग बैटरी यहाँ पर लिखा गया है और डिस्प्ले, बैटरी और fingerprint, face unlock, eight megapixel selfie camera, वो सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई है। और ये जो मेरे पास कलर वेरिएंट है वो ओशियन वेव कलर वेरिएंट है जो कि यार देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो अभी इससे जो है मैं साइड में रखता हूँ। उसके बाद दोस्तों हम बॉक्स कंटेंट देख लेते हैं कि बॉक्स के अंदर और क्या कुछ आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको ये पावर अडेप्टर देखने को मिल जाता है। ये जो आपका पावर अडेप्टर होने वाला है दोस्तों वो फाइव वोल्ट टू एम्पियर का होने वाला है। तो ये पावर अडेप्टर आपको बॉक्स के अंदर देखने को मिलता है। तो फिलहाल इसको जो है मैं साइड में रखता हूँ और उसके बाद जो यूएसबी केबल है वो आपको प्रोवाइड की गई है। कुछ इस तरह से जो है ये यूएसबी केबल यहाँ पर होने वाली है, यानी कि माइक्रो यूएसबी केबल ये आपको बॉक्स के अंदर देखने को मिलती है। उसके बाद दोस्तों कुछ एक पेपर्स वगैरह यहाँ पर आपको जो है देखने को मिल जाते हैं जो कि इन्फिनिक्स की तरफ से आप लोगों को प्रोवाइड किए गए। और ये सिम इजेक्टर पिन यहाँ पर होने वाली है, तो सिम ट्रे भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको जो केस है दोस्तों वो देखने को मिलता है। इस बार आपको हार्ड केस प्रोवाइड किया गया है। जी हाँ दोस्तों, इस बार आपका टीपीयू केस नहीं होने वाला है, इस बार आपको हार्ड केस प्रोवाइड किया गया है जो कि काफ़ी अच्छा होने वाला है। तो ये आपके स्मार्टफोन को बिल्कुल जो है प्रोटेक्ट रखने वाला है। और इस बार यार जो क्वालिटी है केस की वो मुझे काफ़ी पसंद आई। उसके बाद लास्ट में आपको जो स्क्रीन प्रोटेक्टर है दोस्तों वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ कंटेंट आपको देखने को मिलते हैं Infinix Smart 4 Plus के साथ में। तो सभी को मैं साइड में रख देता हूँ और जो हमारा स्मार्टफोन है फ़िलहाल उसको हम यहाँ पर देखते हैं कि किस तरह से जो इन्फिनिक्स का स्मार्ट 4 प्लस स्मार्टफोन है वो यहाँ पर आता है। तो सामने की जो फिल्म है उसे मैं यहाँ पर निकाल देता हूँ, उसके बाद में जो पीछे की फिल्म है उसे भी निकाल देता हूँ। तो ये यहाँ पर आपको जो है काफ़ी ज़बरदस्त जो है बैक देखने को मिल रहा है। इन्फिनिक्स यहाँ पर लिखा गया है और यहाँ पर जो आपका डुअल कैमरा है दोस्तों वो आपको यहाँ पर दिया गया है, जो कि सेटअप यार काफ़ी अच्छा यहाँ पर दिया गया है। ए आई थर्टीन मेगा पिक्सल यहाँ पर लिखा गया है। तो ये कुछ कैमरा सेटअप यहाँ पर आपको देखने को मिलता है और triple L E D flash light जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है इस स्मार्टफोन के अंदर। इस साइड यानी कि राइट हैंड साइड पर आपको जो पावर बटन है वो देखने को मिलता है और जो आपकी वॉल्यूम कीज़ है वो आपको देखने को मिल जाती है। ऊपर की तरफ किसी तरह का कोई पोर्ट यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रहा है और इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड में आपको जो सिम ट्रे है वो यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो सिम ट्रे अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। उससे पहले नीचे की तरफ हम जो जो है यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलता है, three point five M M audio jack मिलता है और यहाँ पर आपको जो माइक्रोफोन है वो यहाँ पर दिया गया है।
तो फिलहाल मैं यहाँ पर सिम ट्रे आपको निकाल कर दिखा देता हूँ। तो ये सिम ट्रे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, यानी कि ट्रिपल स्लॉट वाली जो सिम ट्रे है दोस्तों वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो काफ़ी अच्छी बात है कि दो सिम कार्ड आप यहाँ पर यूज़ कर पाएंगे, दोनों में ही आपको जो यहाँ पर डुअल फोर जी वोल्टी का सपोर्ट है वो देखने को मिलता है, वाईफाई कॉलिंग का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, साथ में आप अपना एसडी कार्ड भी यहाँ पर अलग से लगा पाएंगे। तो भाई अभी मैं फ़ोन को ऑन कर लेता हूँ और उसके बाद पूरा सेटअप करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो हम यहाँ पर जो पावर बटन है वो प्रेस कर दिए, अब देखते हैं कि कितना टाइम ये लेता है। मैं सेटअप कर लेता हूँ, उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ। तो इन्फिनिक्स यहाँ पर आ चुका है, पावर्ड बाय एंड्रॉइड यहाँ पर आ गया है। तो यहाँ पर आपको जो है फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक दोनों फीचर मिल जाते हैं, तो मैं दोनों यहाँ पर सेट कर लेता हूँ। तो सबसे पहले हम जो फेस अनलॉक है वो यहाँ पर सेट करते हैं, पैटर्न उसके लिए हम यहाँ पर सेट कर लेते हैं। तो ये मैंने जो है पैटर्न यहाँ पर लगा दिया है और उसके बाद अब जो फेस अनलॉक वाला फीचर है वो अब हम यहाँ पर देख लेते हैं कि किस तरह से ये जो है काम करेगा। तो मैं यहाँ पर जो फेस है अपना वो नज़दीक लाता हूँ और फिर जो है ये हमारा जो फेस अनलॉक वाला जो सेटअप है वो यहाँ पर बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। तो ये हमने यहाँ पर कंटिन्यू किया, फेस अनलॉक हम यहाँ पर सेट कर चुके हैं और ये कंफर्म हमने कर दिया। अब फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है उसके लिए भी जो मैं डेटा है वो यहाँ पर ऐड कर देता हूँ।
फिंगरप्रिंट स्कैनर भी हमारा जो है यहाँ पर सेट हो गया। स्टार्ट पर हम क्लिक करते हैं तो ये कुछ जो है यहाँ पर आपको प्रिकॉशंस बता रहा है, तो ये आपको फॉलो करनी है हमेशा। उसके बाद में देखिए अब हमारा जो स्मार्टफोन है वो यहाँ पर बिल्कुल जो है पहली बार ऑन हो चुका है। कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और यार स्क्रीन जो है वो देखिए यार किस तरह की स्क्रीन यहाँ पर काफ़ी बड़ी डिस्प्ले आपको देखने को मिल रही है। और क्वालिटी भी यार डिस्प्ले की मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। जो कलर्स वगैरह आप लोग देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर जो है साइड व्यू एंगल भी जो है काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है यार वो काफ़ी अच्छी है और काफ़ी बड़ी डिस्प्ले आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पर आपका 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा होने वाला है जो कि आपको जो है यहाँ पर एक नॉच के रूप में प्रोवाइड किया गया है। तो इस तरह से ये आपको मिलता है और इसके ऊपर नॉच के ऊपर जो स्पीकर्स है दोस्तों वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो ये कुछ इंटरफेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। लॉन्चर कुछ इस तरह का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और जो ऐप्स हैं इस बार जो आपको किसी भी तरह की कोई भी फालतू ऐप देखने को नहीं मिल रही है। आप लोग देख सकते हैं जो प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स हैं उनमें सिर्फ जो शेयर चैट है वो आपको देखने को मिल रहा है। तो और बाकी जो ऐप हैं पहले जो हेलो ऐप वगैरह आती थी वो यहाँ पर कोई भी ऐप आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो गूगल की सारी ऐप्स यहाँ पर आपको प्री इंस्टॉल मिल जाती है। इस तरफ आप लोग देखते हैं तो ये सारी जो ऐप्स है वो इनकी तरफ से, इन्फिनिक्स की तरफ से बहुत सारी ऐप्स आपको प्रोवाइड की जा रही है। Boom play, phone master, Xshare, X club, तो ये सारी जो है यो पार्टी वगैरह ये इन्फिनिक्स की तरफ से आपको दी जा रही है। साथ में ऊपर जो है यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल की बात करें तो कुछ इस तरह का नोटिफिकेशन पैनल आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको जो है जो डार्क थीम है उसका सपोर्ट मिल जाता है, गेम मोड आपको मिल जाता है। और इस तरफ आप देखते हैं तो यहाँ पर eye care, data saver, bike mode और जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाला फीचर जो है इनबिल्ट आपको मिल जाता है। साथ में बैटरी सेवर और वन हेड मोड और व्हाट्सएप मोड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पर आपके फ़ोन जो my phone है वो यहाँ पर दिखाया गया है। XOS six point two point zero यहाँ पर देखने को मिल रहा है। थ्री जी बी की रैम, बत्तीस जी बी का स्टोरेज, एट मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको मिलता है। थर्टीन मेगापिक्सल का मेन कैमरा जो है रियर में आपको मिलेगा। वन पॉइंट एट गीगा हर्ट्ज़ का यहाँ पर ऑक्टा कोर चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि मीडियाटेक की तरफ से आने वाला हीलियो ए ट्वेंटी फाइव चिपसेट होने वाला है। सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। उसके अलावा एच डी प्लस डिस्प्ले आपको देखने को मिल रही है जो कि काफ़ी बड़ी डिस्प्ले यानी कि six point eight two inch की आपको डिस्प्ले दी गई है। एंड्रॉइड टेन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो ये है कुछ यहाँ पर सेटिंग्स और जो स्पेसिफिकेशंस Infinix Smart 4 Plus की। तो बाकी जो सेटिंग्स वगैरह है वो आप लोग देख सकते हैं और जो यहाँ पर स्टोरेज है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रैम जो अवेलेबल है फिलहाल थ्री जी बी में से वो one point six five G B available है। इंटरनल स्टोरेज आप लोग देख सकते हैं बत्तीस जी बी में से यहाँ पर आपको twenty four point four seven G B available है। तो ये यहाँ पर आपको सेटिंग्स वगैरह देखने को मिल जाती है, स्टोरेज वगैरह देखने को मिल जाती है।
बाकी आपको यहाँ पर देखिए जो शॉर्टकट्स है, जो यहाँ पर स्लाइडर है वो भी आपको देखने को मिलता है, जहाँ पर आप काफ़ी ज़्यादा ऐप्स जो है यहाँ पर अपनी रख सकते हैं जिन्हें आप ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो उन ऐप्स का डायरेक्ट यहाँ पर आप शॉर्टकट बना सकते हैं और किसी भी ऐप में यूज़ करते हुए डायरेक्ट आप इन ऐप्स को फिर जो है एक्सेस कर पाएंगे। कैमरे की बात करें तो वो फिलहाल मैं आपको दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरह का यहाँ पर आपको कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। सबसे पहले वीडियो का ऑप्शन आपको मिलता है, फिर AI camera, beauty mode, bokeh effect, AR shorts, उसके बाद पैनोरामा मोड, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो वीडियो क्वालिटी है आप वो फुल एचडी वीडियो शूट कर सकते हैं। साथ में फ्रंट कैमरा मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो अभी मैं वीडियो यहाँ पर बना रहा हूँ, तो ये जो है एक फ़ोटो मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद जो है आप लोग भी देखिएगा जी जो यहाँ पर जो फ़ोटो है वो किस तरह से यहाँ पर आता है। तो ये मैंने फ़ोटो यहाँ पर क्लिक किया है, तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं जो फ़ोटो मैंने फ़िलहाल क्लिक किया है वो किस तरह से यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। तो बाहर फ़ोटोज़ मैं कुछ जो है अभी बाद में लूँगा, तो अभी जो है इतना रिव्यू हम डिटेल में नहीं करने वाले इस फ़ोन का। फ़िलहाल जो है ये कुछ सेटिंग्स वगैरह और जो कैमरा ऐप का सेटअप है वो आप लोग देख सकते हैं। कुछ एक तो फ़ोटो फ़िलहाल मैं आप लोगों की स्क्रीन पर ऐड कर रहा हूँ जो फ़िलहाल मैं अभी लेने वाला हूँ, तो वो आप लोग देख सकते हैं। तो मेरे हिसाब से यार काफ़ी बड़ी बैटरी के साथ में ये स्मार्टफोन आता है और काफ़ी बड़ी डिस्प्ले के साथ में ये स्मार्टफोन यहाँ पर दिया जा रहा है। वीडियो कंटेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है। तो अगर आप इस पर मूवीज़ वगैरह देखेंगे, वीडियोज़ वगैरह देखेंगे तो ये बहुत ही बेहतरीन स्मार्टफोन होने वाला है मेरे हिसाब से। तो, तो अगर आप मीटिंग वगैरह ज़्यादा करते हैं, वीडियो कॉल पर जो है ऑनलाइन मीटिंग आपकी चलती है, तो इसमें आपको जो डिस्प्ले है वो काफ़ी बड़ा दिया गया है। साथ में एजुकेशन के लिए भी काफ़ी अच्छा होने वाला है क्योंकि डिस्प्ले आपको काफ़ी बड़ी यहाँ पर देखने को मिल जाती है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की यहाँ पर आपको जो है देखने को मिल जाती है। तो मेरे हिसाब से यार सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में Infinix Smart 4 Plus smartphone आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा यहाँ पर होने वाला है और डेली यूज़ में आपको बहुत ही बेहतरीन बैटरी बैकअप यहाँ पर देखने को मिलेगा। फ़ोन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, flipkart पर ये स्मार्टफोन अवेलेबल होने वाला है, वहाँ से आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों फुल रिव्यू स्मार्टफोन का आपको एक दो दिनों में मिल जाएगा। अभी जो First Impression था वो आप लोगों ने देखा। आप लोग बताना कि आपको ये स्मार्टफोन दोस्तों Infinix Smart 4 Plus कैसा लगा, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आती है यार वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।